नमस्ते आप सभी को। अगर अभी तक आप सारी magic प्रैक्टिसेस फॉलो कर रहे हैं तो आप ये समझ गए होंगे और ये समझ चुके होंगे और फाउंडेशन ये बना ली होगी कि जब भी हमें जब कुछ रिसीव करते हैं हम उस हमें उसके लिए thank you कहना है। हमें हर चीज़ जो हमारे पास ऑलरेडी है उसके लिए thank you कहना है। बट आज बहुत एक्साइटिंग डे होने वाला है क्योंकि आज हम ये जो हमारी gratitude की मैजिकल पावर है उसे हम यूज़ करेंगे, यूटिलाइज़ करेंगे अपनी डिज़ायर्स और wishes को पूरा करने के लिए। इसे समझाने के लिए थोड़ा सा पीछे चलते हैं। Few years, not few years, बहुत बहुत साल पहले ना लोग पहले से ही सेलिब्रेशंस करने लग जाते थे, thank you कहने लग जाते थे उन चीज़ों के लिए जो उनको चाहिए। इजिप्शियंस एक फेस्टिवल सेलिब्रेट करते थे कि जो रिवर नाइल है उसमें फ्लड रहे, उसमें हमेशा पानी रहे, जिससे उनके पास पानी की कभी कमी ना हो। कितनी अफ्रीकन ट्राइब्स हैं वो हंटिंग पे जाने से पहले अपने उस हंटिंग जो सोचते थे कि हम वापस बहुत बड़ा हंट करके आएंगे, उसकी सेलिब्रेशंस करके जाते थे, उसे पहले से ही सेलिब्रेट कर लेते थे, एक त्यौहार की तरह उस चीज़ को मना लेते थे कि हमारी बहुत बड़ी आज हंटिंग होगी और हम सबका ट्राइबल्स का आज सबका फुलफिलमेंट हो जाएगी। Law of attraction हमा-, हमारा ये कहता है लाइक अट्रैक्ट्स लाइक, मीन्स जैसा आप सोचते हैं, जो आप करते हैं, आप उसी चीज़ को अट्रैक्ट करते हैं अपनी तरफ। Law of attraction ये भी बोलता है कि जो आपको चाहिए आपको वो ऐसा फील करना होता है कि वो ऑलरेडी आपके पास है और वो फीलिंग सीक्रेट है, उस चीज़ की फीलिंग कि मेरे पास वो ऑलरेडी है, I have achieve that, वो law of attraction आपके लिए तब काम करेगा और आप अट्रैक्ट कर पाएंगे। अब इस चीज़, इस फीलिंग को लाने का सबसे ईजी तरीका है the power of gratitude. जी, आप ऑलरेडी thank you बोल दीजिए उस चीज़ के लिए जो आप डिज़ायर कर रहे हैं। आप एडवांस gratitude पे कर रहे हैं Universe को for your wishes, for your desires. आप उन्हें पहले से ही thank you कहने लग गए हैं। Law of attraction क्या कहता है? Who, whoever has gratitude now, जो अभी फ़िलहाल जो उसके पास है उसके लिए ग्रेटफुल है, तो उसको Universe फ्यूचर में अबंडेंस में देगा, जिससे वो दोबारा thank you कहेगा, ग्रेटफुल होगा। जब आप एडवांस में gratitude पे करते हैं तो आपके अंदर वो फीलिंग आ जाती है that I already possess this thing, that thing, मेरे पास वो चीज़ ऑलरेडी है, और आप उन इमोशंस में रहते हैं, आप उस फीलिंग में रहते हैं। और Universe का लॉ ये कहता है कि जब आपने दिमाग में सोच लिया कि ऐसा है तो कैसे ना कैसे Universe आपको वो चीज़ दे देगा, और वो कैसे देगा ये सोचना आपका काम नहीं है, बट क्योंकि आपने वो फील कर लिया है with the help of gratitude, with the help of power of gratitude, तो आपके पास वो Universe आपका वो डिज़ायर दे ही देगा, because it is the law of universe. तो हमारा आज की एक्टिविटी क्या होगी?
आज की हमारी एक्टिविटी है कि आपको ऐसी अपनी टेन wishes जो आपको पता है you should be super clear about them कि आपकी ऐसी कौन सी टेन डिज़ायर्स हैं टेन wishes हैं जिन्हें आप पूरी करना चाहते हैं, आप उनके बारे में अभी लिखेंगे और आप अपना सेंटेंस कैसे लिखेंगे? Thank you thank you thank you for और फिर आगे ब्लैंक है जो आपकी विश है आपको वो लिख देनी है आगे। For example thank you thank you thank you for giving me the highest marks in my exams now I will get the admission in the exact college I wanted. या आप ऐसे लिख सकते हैं thank you thank you thank you so much for my new home I am finally moving into my own house. या आप ऐसे लिख दीजिए thank you thank you thank you so much for my dream job appointment. I am so happy that I am starting my dream job right now. या आप कुछ भी आपकी जो फीलिंग्स हैं या अगर आप बेबी कंसीव करना चाह रहे थे तो वो लिख दीजिए thank you thank you thank you so much for the news that I have conceived. ऐसे कुछ भी आपकी जो wishes हैं, ऐसी टेन wishes आपको वो स्टार्ट करनी है by mentioning thank you thank you thank you three times. Three number हमारा मैजिकल नंबर होता है, ये डिवाइन एनर्जी से जुड़ा हुआ है। हमारे आ, तीन हमारे देवता हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश। तीन नंबर बहुत ज़्यादा लकी होता है और वो आप जब एक बार thank you बोल रहे हैं और जब आप तीन बार कह रहे हैं वो उसकी पावर थ्री टाइम्स कर देगा और थ्री डिवाइन नंबर है इसलिए थ्री टाइम्स आपको लिखना है। उसके बाद जब आप ये अपनी टेन wishes लिख लेंगे तो इस एक्टिविटी का, इलेवेंथ डे एक्टिविटी का एक सेकेंड पार्ट है, वो आप दिन में किसी भी टाइम कर सकते हैं जब भी आपको टाइम मिले, या अगर मॉर्निंग में ही जब आप उठे हैं आपके पास टाइम है तो उसी टाइम में सेकेंड पार्ट भी आप फिनिश कर लीजिएगा। अब बारी आती है आपकी आज की इलेवन डे की सेकेंड फेज़ जो है उसको करने की। आपने ये जो अपनी टेन डिज़ायर्स, अपनी टेन wishes लिख दी हैं, अब आप अपनी जो फर्स्ट डिज़ायर है उसको पढ़ेंगे और आप ये तीन क्वेश्चंस का आंसर मेंटली अपने माइंड में करेंगे। पहला क्वेश्चन है कि आपको कैसा फील होगा जब आपकी ये डिज़ायर पूरी हो जाएगी। सेकंड क्वेश्चन, आप सबसे पहले अपनी डिज़ायर पूरी होने के बाद कौन सा ऐसा पर्सन है जिसे आप बताएंगे और आप उसे कैसे कम्युनिकेट करेंगे? क्या आप उसे फ़ोन करके बताएंगे या आप उसको पर्सनली विज़िट करके बताएंगे? वो आपको अपने माइंड में वो इमेज, वो पिक्चर विजुलाइज़ करनी है।
थर्डली, जब आपकी ये विश, ये डिज़ायर पूरी हो जाएगी, वो ऐसी पहली चीज़ क्या होगी जो आप करेंगे अपनी ये डिज़ायर पूरी होने के बाद? आप कहीं घूमने चले जाएंगे या आप कुछ आपने सोच रखा था कि जब मेरी ये डिज़ायर पूरी होगी तो मैं ये चीज़ ख़रीदूँगा। जो भी आप पहली चीज़ जो करेंगे जब आपकी वो डिज़ायर पूरी हो जाए, तो आप ये तीनों पॉइंट्स अपने माइंड में विजुलाइज़ करिए, इमेजिन करिए आप क्या करेंगे, कैसे करेंगे। फिर सेकंड विश पे मूव कर जाइए, सेकंड विश के बारे में ऐसा सोचिए। एटलीस्ट हर एक विश को इतना विजुलाइज़ करने के लिए, इमेजिन करने के लिए आप वन वन मिनट तो आप सबको दीजिए ही। और फिर जब आपकी ये सारी टेन wishes आपने कर ली, विजुलाइज़ कर ली, फिर इसे एक बार मन में thank you, thank you, thank you universe बोल दीजिए। और अगर आप अपनी ये जो डिज़ायर्स हैं, wishes हैं, इनको और पावरफुली अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहते हैं तो आप एक magic बोर्ड बनाइए। इस magic बोर्ड को बहुत लोग विजन बोर्ड भी कहते हैं। इसमें क्या होगा कि आपकी जो डिज़ायर्स हैं उनके लिए एक पर्टिकुलर आप पिक्चर क्लिक कर लीजिए। अगर आप कहीं वेकेशंस पे जाना चाहते हैं तो उस जगह की एक पिक्चर ले लीजिए, या आप अपनी कोई प्रमोशन आप एक्सपेक्ट कर रहे थे तो जो आपकी डेजिग्नेशन है ना, उसको आप वर्ड डॉक्यूमेंट में लिखकर बड़ा बड़ा अपना सीनियर मैनेजर अपना नाम उसके नीचे लिखकर ऐसा उसको कट कर लीजिए। ऐसी अपनी टेन डिज़ायर्स से रिलेटेड कुछ पिक्चर्स, टेन पिक्चर्स आप लेकर एक बोर्ड पे या चार्ट पेपर पे पेस्ट कर लीजिए और इस चार्ट पेपर को सबसे ऊपर आप लिखेंगे thank you, thank you, thank you, ये इसका टाइटल होगा। आप वो टेन पिक्चर्स चिपका लीजिएगा, क्योंकि इससे क्या होगा, जब आप डेली वो पिक्चर्स देखेंगे आपको अपने डिज़ायर्स याद आएंगे, आप वही ये तीन क्वेश्चंस आप इजीली अपने गैदर कर पाएंगे, वो इमोशंस, फीलिंग्स गैदर कर पाएंगे जब वो आपके सामने होगा। ये आप अपने रेफ्रिजरेटर पे लगा लीजिएगा या आप ऑफिस डेस्क पे अगर इशू ना हो वहाँ लगा लीजिए, या अपनी वार्डरोब पे लगा लीजिए, जहाँ भी आपका मन करे आप इनको लगा सकते हैं इस अपने magic बोर्ड को या विजन बोर्ड को। हमारी डे वन की activity count your blessings and magic rock रात को सोने से पहले ये चीज़ें ज़रूर करनी है। तो इसी उम्मीद के साथ कि आप अभी तक की जो हमारी जर्नी है उसके सारे स्टेप्स कर रहे होंगे। नहीं किया है तो आप डे वन पे वापस जाके स्टार्ट कर दीजिए। It's better to be late than never. कर लीजिए ये सारी एक्टिविटीज़ और इसी उम्मीद के साथ कि ये एक्टिविटीज़ कर रहे होंगे और हमारी लाइफ चेंज होनी शुरू हो चुकी होंगी। I am signing off with this video. Thank you so much for watching. Please do like, share and subscribe, and thank you to all the subscribers and to the viewers. Thank you.